चेहरे तो समय के साथ सब बदल लेते हैं, लेकिन हालातों को बदलने वाला ही हालातों की बात करता है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत आपका 24G STUDY में। हम बात करेंगे आज फिर से वही करंट अफेयर की, राजस्थान के जो क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट, हम उनकी बात करने वाले हैं। सेकंड ग्रेड का आज एग्ज़ाम हुआ है, उसमें काफ़ी बच्चों का पॉजिटिव रिस्पॉन्स आया है हमारे पास में। अब हम बात करेंगे इस वीडियो में आज के लेटेस्ट जो क्वेश्चन बनते हैं rajasthan current affairs के, उसके बारे में। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, ज़्यादा टाइम वेस्ट होने वाला नहीं है आपका। डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप की लिंक दे रखी है, वहां जाकर आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। हम बात करते हैं आज के करंट अफेयर की, जिसके अंदर हमारे पास दस, आठ से दस क्वेश्चन होंगे जिनकी हम बात करेंगे, क्वेश्चन की बात करेंगे और क्वेश्चन के साथ साथ में उसके जो फैक्ट है उसकी भी हम बात करने वाले हैं। जी हाँ, आपके सामने पहला क्वेश्चन, बाल अपराध कम करने के लिए राजस्थान में मिशन सुरक्षित बचपन, जी हाँ अंडरलाइन कर लीजिएगा इसको, मिशन सुरक्षित बचपन किस जिले से शुरू किया गया है? तो इसका राइट आंसर है बूंदी से ये शुरू किया गया है। अब बात करें, ये बूंदी के देलुदा गांव से शुरू किया गया है, बूंदी के देलुंदा गांव से शुरू किया गया है, इसका आगाज हुआ है और 17 पंचायतों में ये कार्यक्रम होंगे। इस कार्यक्रम के दौरान जो बच्चों की सुरक्षा है उसके लिए बूंदी पुलिस ने एक बार अच्छी पहल, पहल की है। बूंदी पुलिस के द्वारा ये आगाज है वो देलुदा गांव से किया गया है। मिशन सुरक्षित बचपन इसको नाम दिया गया है। जो जेजे एक्ट और पुलिस पोक्सो एक्ट है उसके केस कम करने के लिए ये अभियान शुरू किया गया है। अगले प्रश्न की हम बात करते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है, साहित्य के क्षेत्र में डॉक्टर अर्जुन सिंह शेखावत, अंडरलाइन करना है इसको, डॉक्टर अर्जुन सिंह शेखावत को किस वर्ष पद्मश्री अवार्ड मिला था? तो इसका राइट आंसर है 2021 के अंदर डॉक्टर अर्जुन सिंह शेखावत को पद्मश्री अवार्ड मिला है। डॉक्टर अर्जुन सिंह शेखावत जो है वो पाली जिले से है और इसका संबंध जो है वो साहित्य से है। डॉक्टर अर्जुन सिंह शेखावत कौन से जिले से हैं? पाली जिले से हैं। अवार्ड कब मिला? 2021 में। कौन सा अवार्ड मिला? पद्मश्री अवार्ड मिला। अब पद्मश्री अवार्ड मिला है, पाली जिले से है। साहित्य के क्षेत्र में इनकी जो पुस्तकें हैं उनकी हम बात करें तो एक जो महत्वपूर्ण इनकी पुस्तक आ रही है सामने, वो आ रही है भाकर रा भूमिया, भाकर रा भूमिया। उसके बाद में ट्राइबल कल्चर, ट्राइबल culture, tribal culture of Narasia का अंग्रेजी अनुवाद इन्होंने किया है। ये दो साहित्यिक पुस्तकें इनकी इंपॉर्टेंट आ रही है, भाकरा भूमि और ट्राइबल कल्चर। किनकी है ये? अर्जुन सिंह शेखावत की। साहित्य के क्षेत्र में पद्मश्री अवार्ड इनको मिला है 2021 के अंदर। अब बात करें हम अगले प्रश्न की, तो अगला प्रश्न काफी अच्छा प्रश्न है, सुंदर प्रश्न है। पर निंदा समरस कहू नाही पुस्तक के रचयिता कौन है? तो हाल ही में ये चर्चित रहे हैं परनिंदा समरस कहू नाही पुस्तक के बारे में मैंने आपको बताया। इनके जो रचनाकार है वो है आत्माराम भाटी। तो समरस कहू नाही इस पुस्तक के रचयिता कौन है? आत्माराम भाटी है। आत्माराम भाटी राजस्थान से बिलोंग करते हैं, राजस्थान के बीकानेर जिले से है आत्माराम भाटी, और इनको दिल्ली में राष्ट्रीय पुरस्कार से नवाजा गया है। राष्ट्रीय पुरस्कार मिला है आत्माराम भाटी को। इनकी जो पुस्तक है उसको मिला है परनिंदा समरस कहू नाही। क्वेश्चन आ सकता है सीधा, आत्माराम भाटी है उसका, उनका संबंध किस क्षेत्र से है? तो साहित्य के क्षेत्र से है, ये आ सकता है, या ये आ सकता है निम्न में से आत्माराम भाटी मतलब इनका क्षेत्र क्या है, तो लेखक है, रचनाकार है, जो भी है, तो ये क्वेश्चन घुमा के दिया जा सकता है, तो ध्यान रखना आपको। अगला प्रश्न, नवंबर 2022 में भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में एक युद्ध अभ्यास नवंबर 2022 में हुआ है, लगभग करीबन करीबन ये नवंबर के मिडल में हुआ है। ऑस्ट्रे हिंद 2022, ऑस्ट्रे से ऑस्ट्रेलिया और हिंद से भारत, इस संयुक्त युद्ध अभ्यास का ये नाम है, अच्छे से याद हो जाएगा। ऑस्ट्रेलिया हिंद भारत, इन दोनों के मध्य ये अभ्यास हुआ है। पहला अभ्यास राजस्थान के किस जिले से शुरू किया गया है? तो ये अभ्यास इसका जो पहला चरण है वो राजस्थान के किस जिले से शुरू किया गया है? तो राजस्थान का जो जिला है वो बीकानेर है। अब बीकानेर से शुरू किया है तो बीकानेर में एक ही चर्चित जो फील्ड रेंज है वो है Mahajan field firing range, Mahajan field firing range, इस जगह से ये युद्ध अभ्यास शुरू किया गया है। नवंबर 2022 में शुरू हुआ है। युद्ध अभ्यास को ऑस्ट्रेलिया हिंद 2022 नाम दिया गया है, जिसमें ऑस्ट्रेलिया और भारत का संयुक्त युद्ध अभ्यास है। अगले प्रश्न की हम बात करें, अगला प्रश्न आपके सामने है, ई गवर्नेंस पहल में उत्कृष्टता के लिए राष्ट्रीय गवर्नेंस ई गवर्नेंस पुरस्कार 2022 किसे प्रदान किया गया है? तो इसका राइट आंसर है Gang canal regulation computerisation project, इसको ये पुरस्कार मिला है ई गवर्नेंस पुरस्कार 2022। भारत सरकार का जो प्रशासनिक सुधार और लोक शिकायत विभाग है उसने जिला स्तरीय ई गवर्नेंस पहल के अंदर उत्कृष्टता के लिए ई गवर्नेंस पुरस्कार 2022 दिया है, जिसमें जिला कलेक्टर कार्यालय जो गंगानगर है, श्री गंगानगर के Gang canal regulation computerisation project को प्रदान किया है। अब प्रश्न ये आ सकता है, Gang canal regulation computerisation project जो है वो किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है गंग नहर से। किस जिले से संबंधित है? तो ये जिला है श्री गंगानगर। क्या मिला है इसको? ई गवर्नेंस पुरस्कार मिला है 2022, राष्ट्रीय ई गवर्नेंस पुरस्कार। उत्कृष्टता के लिए ई गवर्नेंस पहल के अंदर उत्कृष्टता के लिए ये पुरस्कार मिला है। भारत सरकार द्वारा जम्मू में ये आयोजित किया गया, ये जो प्रोग्राम है ये जम्मू में आयोजित किया गया और जम्मू के अंदर ये पुरस्कार मिला है, गोल्ड मेडल मिला है गंगानगर को Gang canal regulation computerisation project को। और उस समय की जिला कलेक्टर श्रीमती रुक्मणी रियाड़ ने ये पुरस्कार प्राप्त किया है। और वर्तमान में श्री गंगानगर के जिला कलेक्टर है सौरभ स्वामी है। अगले प्रश्न की हम बात करें तो अगला प्रश्न आपके सामने, देश का पहला बीएसएफ थीम पार्क राजस्थान के किस जिले में स्थापित किया जा रहा है? तो ये जो जिला है वो है जैसलमेर जिला। जैसलमेर के अंदर ये बीएसएफ थीम पार्क है वो स्थापित किया जा रहा है। जैसलमेर के पास में सम के जो दोहरे हैं वहां पर ये बीएसएफ थीम पार्क स्थापित किया गया है। थीम पार्क का तात्पर्य है यहाँ पर इतिहास के जो सारे फोटोग्राफ है वो यहाँ पे लगाए गए हैं। जैसे उन्नीस सौ छिहत्तर इकहत्तर के युद्ध के दौरान जो दोनों तरफ से जो फ्रंट युद्ध के जो फोटो है वो यहाँ पे लगाए गए हैं। वहाँ पर आप दे, जाके देख सकते हैं। सम के दौरों के अंदर ये बीएसएफ थीम पार्क बनाया गया। अगला प्रश्न है कबड्डी पर। अगला प्रश्न कबड्डी पर, वीवो प्रो कबड्डी सीजन 9 हाल ही में संपन्न हुआ। तो पहला तो आपको एक ध्यान रखना है कि जो अब की बार वीवो प्रो कबड्डी सीजन हुआ है वो कौन सा हुआ है, तो वो नौवां सीजन हुआ है अभी, जिसमें पहला जो सीजन है वो जीता था जयपुर ने, और नौवां भी किसने जीता है, जयपुर ने जीता है। जयपुर की team pink panther, pink panther के नाम से जयपुर की टीम, इस टीम ने ये पुरस्कार जीता है, सॉरी ये सीजन जीता है कबड्डी का, वीवो प्रो कबड्डी। और जो फाइनल हुआ है, जो फाइनल है वो किन दो टीमों के बीच में हुआ था ये बता दूं मैं आपको। एक तो पिंक पैंथर के और सामने टीम थी पुनेरी पलटन, पुनेरी पलटन, इन दोनों के बीच में ये फाइनल हुआ है और सीजन 9 खेला गया, फाइनल खेला गया। कहाँ पे फाइनल खेला गया? ये खेला गया था मुंबई के अंदर, मुंबई में ये फाइनल खेला गया और विजेता टीम है पिंक पैंथर और उप विजेता टीम है पुनेरी पलटन। इसमें मैं बता दूं आपको इस सीजन 9 के अंदर मोस्ट वैल्यूएबल, मोस्ट वैल्यूएबल जो प्लेयर है वो चुने गए हैं अर्जुन देशवाल।
अर्जुन देशवाल। अर्जुन देशवाल जो है वो मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर चुने गए हैं और सर्वश्रेष्ठ डिफेंडर जो है वो अंकुश बने हैं। ये वीवो प्रो कबड्डी सीजन 9 हाल ही में मुंबई में फाइनल खेला गया और दो टीमें इनके बीच में फाइनल खेला गया, पिंक पैंथर और पुनेरी पलटन के बीच में। चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर, नीचे डिस्क्रिप्शन से नीचे थोड़ा सब्सक्राइब का लाल बटन दिया है, आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और डिस्क्रिप्शन के अंदर टेलीग्राम ग्रुप की लिंक दी गई है, वहां जाकर आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। अगर लिंक में लिंक ओपन नहीं हो रही है तो आप जाकर टेलीग्राम में सर्च बॉक्स में 24G STUDY है वो सर्च करेंगे और आपको टेलीग्राम ग्रुप मिल जाएगा 24G study official के नाम से, उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। इस क्लास की जितनी भी pdf है और कितनी भी भर्तियां जो आ रही है उनकी pdf है वो सारी की सारी आपको इस ग्रुप के अंदर मिलने वाली है।